हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, यह पौधा आप अच्छी तरह से पहचान रहे होंगे। यह रोड के किनारे या फिर नहर के आसपास, मेड़ों पर, खेत में, खेत के अगल बगल स्वतः ही अपने आप ही उगा हुआ मिलता है। इसको दोस्तों जंगली पुदीना के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, यह स्वतः ही अपने आप उग जाता है। इसको बेकार समझते हैं सब, लेकिन आज हम इसके औषधि गुणों के विषय में बात करेंगे। दोस्तों, यह बहुत ही शक्तिशाली औषधि है। इसके फ़ायदों की बात करेंगे दोस्तों। यह लीवर के लिए बहुत ही रामबाण औषधि है। लीवर, गैस, अपच और सिर के दर्द के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, किस तरह से इसका इस्तेमाल करना है आगे हम वीडियो में बताएंगे। दोस्तों, यह हर समय इसी तरह हरा भरा रहता है, सदाबहार वृक्ष भी है। दोस्तों तो इसके फ़ायदे जाने से पहले यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं। तो दोस्तों, इस पौधे को आप अच्छी तरह से पहचान लीजिए। यह जंगली पुदीना या वन पुदीना के नाम से जानते हैं इसको। इसमें पीले पीले फूल आते हैं। यह आपको रोड के किनारे, अगल बगल, नहर के अगल बगल या खेतों के मेड़ पर कहीं भी आपको यह आसानी से मिल जाता है। अपने आप ही स्वतः उत्पन्न हो जाता है। इसको बेकार समझते हैं सब, लेकिन इसके आज हम औषधि गुणों को बताने जा रहे हैं। दोस्तों, सबसे पहले इसका इस्तेमाल सर के दर्द में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों, इसका थोड़ा सा रस निकाल करके जहां आपको दर्द हो वहां पर इसका मालिश करने से सिर का दर्द तुरंत छूमंतर हो जाता है। तो इसकी पत्तियों की बात करें तो इसकी पत्तियां हमारे पेट को ठंडा रखती हैं। गैस, लीवर के लिए यह बहुत ही रामबाण औषधि मानी जाती है। दोस्तों, इसके इस्तेमाल से फैटी लीवर, गैस, पेट में कब्ज होना, अफारा, पेट में दर्द होना या फिर वात, पित्त और कफ तीनों को संतुलित रखने में बहुत ही मददगार औषधि है। दोस्तों, इसका इस्तेमाल करके आप वात, पित्त और कफ तीनों को समान मात्रा में रख सकते हैं। गैस की वजह से उल्टी होना, खट्टी डकारें आना, सीने में जलन होना, लीवर की समस्याएँ, अपच, गैस्ट्रिक, इन सभी समस्याओं को जड़ से ठीक करने में बहुत ही मददगार औषधि है दोस्तों। दोस्तों, इसके इस्तेमाल से मर्दाना कमजोरी, ताकत, अपार बल की वृद्धि सभी करता है। इसके प्रयोग से कमज़ोर शरीर वाले इसका इस्तेमाल करें तो पाचन क्रिया पूरी तरह से ठीक होती है और शरीर में अपार बल की वृद्धि होती है दोस्तों। इसके इस्तेमाल से किसी भी प्रकार का गैस होना, मर्दाना कमजोरी, इराइल डिसफंक्शनिंग की कमी, इन सभी समस्याओं को पूरी तरह से जड़ से ख़त्म करने की शक्ति रखता है दोस्तों। इसका इस्तेमाल करके लाभ उठा सकते हैं दोस्तों। यह औषधि बहुत आसानी से मिल जाती है हमारे अगल-बगल, हमारे मकान के आगे पीछे कहीं भी आपको स्वतः निकला हुआ मिल जाता है। ये देख लीजिए, यहाँ पे बहुत सारा लगा हुआ है, बहुत सारा अपने आप ही स्वतः उत्पन्न हो जाता है, लेकिन इसके गुणों को बहुत कम ही लोग जानते हैं, इसलिए दोस्तों इसका इस्तेमाल सभी नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों, इनको इस्तेमाल करने से पहले इनकी पत्तियों को अच्छी प्रकार से धो लें। धोने से जो धूल मिट्टी वगैरह होते हैं ताकि साफ़ हो जाए, उसके बाद इसका इस्तेमाल करके लाभ उठा सकते हैं दोस्तों। इसके पत्तियों को पीसकर चेहरे पर लगाया जाए तो चेहरे साफ होते हैं, पिंपल्स, दाग धब्बे, झाइयाँ पूरी तरह से ठीक हो सकती है दोस्तों। फैटी लीवर, लीवर में सूजन होना, लीवर बढ़ जाना, इन सभी समस्याओं को पूरी तरह से ठीक करती है। यह चेहरे के दाग धब्बे, चेहरे को साफ करने के लिए बहुत ही अच्छी औषधि मानी गई है दोस्तों। तो दोस्तों, जानकारी पसंद आई हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें।